चुडेंट्स, बच्चों, हम लोगों का D&F ब्लोक चेप्टर चल ला था अब तक हम जो तीन लेक्चर डिलीवर हुए थे उसमें D&F ब्लोक की प्रोपर्टीज के बारे में सब कुछ पढ़ चुके थे अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है एफ ब्लोक एलिमेंट्स, एफ ब्लोक एलिमेंट्स वो होते हैं जिनका लास्ट इलेक्ट्रोन एंटर करेगा N-2F में, N-2 का मतब थर्ड लास्ट, बहार वाली सेल N होती है ये N होती है, ये N-1 होती है और ये थर्ड लास्ट वाली होती है N-2 तो बहुत सारे एलिमेंट्स जिनका लास्ट लेक्ट्रोन N-2 F-ORBITALS में एंटर करता है उनको हम बोलते हैं F-Block Elements अब सारे जो F-Block Elements हैं, ये Periodic Table के Bottom पे रखे हुए हैं और उनको दो Categories में Divide करा गया है पहली बात तो ये कि इनका General Electronic Configuration ये होता है N-2 F में 1 से लेके 14 तक कुछ भी हो सकते हैं N-1 D में 0 हो सकता या 1 होगा या 2 होगा और N-S में 2 होगे दो Categories हैं, पहली है Lengthenoids या इसको बोलते हैं 4F Series Elements क्योंकि इनका Last Electron 4F Orbitals में Enter करता है इसलिए इनको हम बोलते हैं 4F Series Elements ये कौन से होते हैं Lengthenum 57 के बाद के जो 14 Elements हैं यानि Atomic Number 58 से लेके 70 बन तक इनको हम बोलते हैं Lengthen Vides मैंने ये यहाँ पर लिख दिये हैं पहले से ही ये जो Lengthenum Element है ये Practically D Block का Element है लेकिन हम इसकी Study इसी के साथ करते हैं क्योंकि Definition के हसाब से तो ये D Block का Element है लेकिन बाकी सारी Properties में ये Regemble करता है F Block Element से तो जो Lengthen Vides के Starting होती है वो Atomic Number 58 से होती है और 70 बन तक फिर भी हम Lengthenum की Study भी इसी में करेंगे इनका Last Electron 4F में Enter करेगा इसलिए इनको हम बोलते हैं 4F Series Elements अब दूसरी आती है Actin Vines इनको हम बोलते हैं 5F Series Elements ये होते हैं Actinum 89 के बाद के यानि 90 से लेके 103 तक के 14 Elements इनको हम बोलते हैं Actinoids Actinum D Block का Elements है लेकिन इसकी Study हम इनहीं के साथ करेंगे तो कि Definition को अगर हम छोड़ दें तो बाकी सारी Property जिनकी F Block से Regemble करती है तो F Block Elements 28 है टोटल 14 है Lengthinoids and 14 है Actinoids अगर हम Lengthinoids के बारे में बोलें तो Simple सा हम बोलेंगे कि 14 Elements after Lengthenum 57 are called Lengthinoids They are also known as 4F Series Elements because their last electron enters into 4F Orbitals Similarly 14 Elements after Actinum 89 that is the Elements from Atomic No. 90 to 103 are called Actinoids They are also known as 5F Series Elements because their last electron enters into 5F Orbitals इनका Lengthinoids और Actinoids ये गुरूफ 3 में प्रिजेंट हैं और ये पिरियज है इनका 7thिरियज है — यानि Lengthinoids इस 6th पिरियज ने हैं और Actinoids सेविंख पिरियज में हैं और दोनों का गुरुप नमबर 3 है यानि दोनों 3 गुरुप में पर्रिजेंट हैं अब हम बात करते हैं इनके properties की length and whites की जो properties हैं पहली है electronic configuration ये जो property हमने लिखी है right में इसमें हम पढ़ेंगे electronic configuration ये कुछ elements आफवाव प्रिंसिपल को follow नहीं करते हैं मैं आपको explain कर रहा हूँ आफवाव प्रिंसिपल ये है आपने 11th में पढ़ा होगा energy level diagram अगर हम बनाएंगे 3P, 3D, 4S, 4P, 4D, 4F, 5S, 5P, 5D, और 5S, 6S, 6P, 6D, 7S, 7P, और 8S electron के आने की ये जो direction है 1S में आएगा फिर 2S इस टाइप से जो हम याद करते थे आपने 11th में ये करा होगा structure of item में electron पहले 1S में आएगा फिर 2S में 2P, फिर 3S, उसके बाद 3P, फिर 4S, 3P, 4S, 3D, 4P, 5S, 4D, 5P, 6S, 4F, 5D, 6P, 7S, 5F, 6D, 7P ये order है इधर से हम भरना शुरू करेंगे अब अगर हम element ले लें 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 थिनम और हम इसका electronic configuration लिखना शुरू करें तो हमने electron भरना शुरू करें 2, 57 है इसमें 2 आएगे इसमें 6, इसमें 2, इसमें 6, 2, 10 फिर 6, 2, 10, 6, 2, 14, सोरी यहां तक अगर हम आए यहां तक electron हो गया बच्चो 54 और 54 atomic number होता है जिनोन का इसके बाद next electron जाएगा 6S में 2 electron अब हमारे electron फिल हो गया 56 से 57th electron according to our wow principle enter करना चाहिए था 4F में किसमें enter करना चाहिए था 4F में लेकिन वो 4F में न जाके 5D में जाएगा अब जब next आएंगे atomic number 58 में तो 5D में तो एक ही रहेगा और जो extra electron आया वो 4F में आ गया ना तो atomic number 57 में आप बाव principle फालो हुआ है और ना 58 में next case में क्या होगा 5D का electron भी इधर shift हो जाएगा और एक बढ़ गया atomic number बढ़ने के साथ तो यहां हो गए 3 फिर यहां हो गए 4 फिर यहां हो गए 5 फिर यहां हो गए S में तो 2 है 6 फिर यहां हो गए 7 फिर यहां होना चाहिए था 8 लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि F में 7 जब electron होंगे तो यह stable होगा तो यहां पर 7 होंगे और एक इधर shift हो जाएगा stability देने के लिए next case में यह भी यहां आ जाएगा तो यहां 9 यहां 10 11 12 13 14 और यह यह electronic configuration है आप wow principle यहां follow नहीं हो रहा है यहां नहीं हो रहा है और यहां नहीं हो रहा है बात की सारे cases में हो रहा है तो यह हो गया electronic configuration sequence of filling थोड़ा सा deviate हो गया है आप wow principle से दूसरी property है color जैसे हमने d block में पढ़ा था कि d block element उनके iron या उनके compounds are colored due to d d transition और d 0 और d 10 colorless थे यहां पर भी f f transition होगा मतब color is due to f f transition f f transition उनमें होगा जिनमे f में बन से लेके 13 electron होंगे यानि जिसका electronic configuration यह होगा f 1 से लेके f 13 वो सारे colored होंगे f 0 में f f transition नहीं होगा और f 14 में तो यह कैसे होंगे colorless अब बात आती है third property की magnetic property magnetic properties में हम देखेंगे कि यह paramagnetic होते हैं अगर इसमें unpaired electron होते हैं paired होते हैं तो diamagnetic लेकिन इनका जो magnetic moment है उसको निकालने का यह formula नहीं है यह d block में applicable होता है यह यह आर colored paramagnetic due to presence of unpaired electron f 0 और f 14 diamagnetic होते हैं बट their magnetic moment cannot be calculated by this formula इस formula से इनका magnetic moment calculate नहीं हो सकता इनके लिए दूसरा formula होता है जो कि आपके इस level से बहार है next property आती है oxidation state d block elements की बच्चो general oxidation state होती है plus 3 plus 3 का मतलब यह है most of the f block elements exhibit plus 3 oxidation state कुछ other oxidation states भी होती है जैसे plus 2 और plus 4 तो उनकी stability हम explain कर सकते हैं f 0 या f 14 या f 7 electronic configuration के respect में क्योंकि f 14 ज्यादा stable होगा filled it f orbital है f 7 भी stable होगा exactly half filled है और f 0 भी stable होगा क्योंकि f 0 में कोई भी electron नहीं है empty orbital है अब हमने कहा e u plus plus यहाँ पर जब electron निकलेगा बच्चो पहले electron निकलेगा भार वाली cell में भार है 6 उसके बाद जरुवत पड़ेगी तो 5 की और उसके बाद electronic configuration निकालना है तो पहले भार से सुरुवात करोगे फिर उसके अंदर y v plus plus अब पहले आप सोचो y v कहाँ है यहाँ पर two electron गए यहाँ से तो यह f 14 बचेगा और हमको पताए कि f 14 stable होता है तो plus 3 के अलावा यह oxidation state भी होंगी जिसकी चहाँ आप उसकी लिख लो c e plus 4 plus 4 में सिर्फ c e ही जाता है क्योंकि 4 electron निकालने के बाद यह noble gas like electronic configuration acquire करेगा two यहाँ से फिर एक यहाँ से और एक यहाँ से अब genon का electronic configuration बचा यह हो जाएगा 4 f 0 5 d 0 6 s 0 तो plus 4 oxidation state तक ही length in white so करते हैं और plus 4 भी c e की होगी c e plus 4 में तो आ जाएगा लेकिन plus 5 में नहीं आपाएगा क्योंकि plus 5 में अब electron निकालना इसका मुश्किल है क्योंकि यह noble gas like electronic configuration acquire कर चुका है tb 4 plus अब यहाँ पे आप देखो tb कहाँ पे है यह 4 निकालने मतलब 2 यहाँ से निकले फिर यहाँ पर कोई है नहीं और 2 यहाँ से तो यह भी stable हो जाएगा 4 f 7 5 d 0 6 s 0 तो plus 3 के अलावा यह oxidation state भी होती है एक बात आप note कर लेना d block elements की general oxidation state plus 2 होती है और f block elements की general oxidation state plus 3 होती है d block की plus 2 और f block की plus 3 उसके अलावा other oxidation states भी होती है लेकिन इनकी stability expand करने के लिए हमको help लेनी पड़ेगे fulfilled half filled and empty f orbitals की तो length and whites क्या है हमने पड़ा length and whites की 4 property पड़ी पहला electronic configuration दूसरी color तीसरी magnetic property and fourth is various oxidation states और इसका electronic configuration similarly act and whites में जाब आएंगे तो उसका हम electronic configuration तो पड़ेंगे उसमें भी कुछ elements आप बात प्रिंसपल को follow नहीं करेंगे यह बाकी जो oxidation state है यह property सेम होगी बस difference क्या है वो higher oxidation states भी सो करते हैं यह सिर्फ प्लस 4 तक सो करते हैं वो भी colored होंगे due to ff transition वो भी paramagnetic होंगे due to presence of unpaired electrons तो बाकी property सेम है actinoids का सिर्फ हम पड़ेंगे electronic configuration एक lecture और बच्चवा है छोटा सा और एक इसमें टॉपिकल लेंधें wide contraction जो की बहुत important है वो पढ़ना है आज फिलाल इस lecture में इतना ही थैंक दो कोगार के बहुत है इस दो अरो जो कम मिन झाओ रेंगे कर दो हैं थे कि पु dziद बच्छें कि प्लेख दो कर दो किंकर आदूज तो कि अर फजदूड से में घंकि दो बच्श पादर्मेंडेंगे को तो कि दारो का थज़ना है जब बच्वार्द दो कि अ